ओम शांति। आज आपका एक दिन का ईश्वरीय वरदान और इसके पहले कि हम इस वरदान में आगे बढ़ें, ये जो लिंक ऊपर दिया है इसको आप क्लिक करें और इसमें आप योगासन, फिटनेस, मोटापा कैसे कम करें, डाइट कैसे ठीक रखें, ये सब कुछ मेंशन किया हुआ है। तो चलें आज के ईश्वरीय वरदान में, जहाँ पे परमा पिता परमात्मा हमें उनके साथ में कंबाइंड कैसे रहना है वो बताते हैं, ताकि हम साक्षी होकर के हर चीज़ को देखें और परमात्मा के साथ ही सदा बना रहें। तो परमात्मा इस वरदान में उस कंबाइंड स्वरूप की याद दिलाते हैं। तो देखें वो कंबाइंड स्वरूप है क्या। बाबा कहते हैं सदा साथीपन की स्मृति। परमात्मा के साथी बनने के लिए मुझे अपने आप को निराकार समझना जरूरी है। शरीर समझने से परमात्मा से कनेक्शन नहीं जुड़ सकता। परमात्मा कहा मैं तो कभी शरीर लेता नहीं हूं, मैं अजन्मा हूं, अभोक्ता हूं, मेरी कोई मात नहीं है, मेरे कोई पिता नहीं है। तभी मैं निराकार कहा गया हूं सारे धर्मों में। लेकिन जितने भी बाकी धर्म हैं जिसमें मूर्ति पूजा होती है, किसी व्यक्ति की पूजा करी जाती है, उनके तो माता पिता हैं, तो वो भगवान हो नहीं सकते, परमात्मा कहते हैं। और सा, बाकी सारे धर्मों में यही कहा गया है। तो परमात्मा देखें क्या कहते हैं, सदा साथीपन की स्मृति और साक्षी स्टेज का अनुभव करने वाले, परमात्मा के साथी और साक्षी मतलब डिटैच होकर के सारे ड्रामा को देखने वाले। शिवमयी शक्ति स्वरूप कंबाइंड भवा। अब इसमें और हम विस्तार में चलेंगे, शिवमय क्यों कहा गया है। जैसे आत्मा और शरीर दोनों का साथ है, मैं एक आत्मा हूं, आप एक आत्मा हैं। बिना इस शरीर के इस ड्रामा की स्टेज पे हम कुछ भी कर नहीं सकते, हम कर्म नहीं कर सकते। तभी तो परमात्मा और हम में क्या फर्क है, परमात्मा का अपना शरीर नहीं है, उनके कोई माता पिता नहीं है। तो परम पिता परमात्मा को धरती पर आकर के किसी का शरीर लोन में लेना पड़ता है, मतलब कि पर काया प्रवेश करनी पड़ती है। लेकिन हम आत्माओं को अपने कर्म अनुसार अपने माता पिता हैं जिनके द्वारा हमें ये शरीर मिला हुआ है। बस ये एक तो अंतर है ही है। तो परमात्मा कहते हैं जैसे आत्मा और शरीर दोनों का साथ है, मैं आत्मा और मेरा शरीर, हम कंबाइंड हैं, आप भी कंबाइंड, आपके शरीर के साथ में आप आत्मा हैं। जब तक इस सृष्टि पर पाठ है तब तक अलग नहीं हो सकते। जब तक मुक्ति में नहीं जाना है तब तक शरीर लेना ही पड़ेगा, पुनर्जन्म लेना ही पड़ेगा और शरीर में आना ही पड़ेगा, शरीर मिलेगा। लेकिन परमात्मा पुनर्जन्म रहित हैं, वो जन्म मरण के चक्कर से मुक्त हैं, तभी उनको मुक्तिदाता कहते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ऐसे ही शिव और शक्ति दोनों का इतना ही गहरा संबंध है। परमात्मा शिव क्यों कहलाते कहलाए जाते हैं और हम आत्मा को शक्ति कहा जाता है। देखा जाए तो हिंदू धर्म कहें या सनातन धर्म कहें, उसमें केवल कहा गया है कि परमात्मा एक आत्मा है, उनका कोई जन्म नहीं होता, मरण नहीं होता। लेकिन जितने भी देखे जाएं, देवी देवता देखे जाएं, उनके सबके शरीर है, मतलब उनके माता पिता थे या हैं।
अब यहाँ पे निराकार परमात्मा केवल शिव हैं, शंकर नहीं। हमने बहुत बड़ी भूल कर दी है कि हमने शिव और शंकर को एक कर दिया है। शंकर हो गया बच्चा, शिव हो गया पिता। अब पिता और बच्चे को अगर आप एक बराबर कह दो कि पापा पापा और बेटा एक ही हैं तो तो बहुत बड़ी गलती हो जाएगी ना। तो शिव हो गए निराकार, तभी उनका शिवलिंग बनाया जाता है जिसमें ना हाथ होते हैं ना पैर होते हैं, तभी उसको कहते हैं ज्योतिर्लिंगम। ज्योतिर मतलब लाइट, लिंगम मतलब सिंबल, सिंबल ऑफ लाइट, प्रकाश का प्रतीक। तो क्रिश्चियनिटी में भी परम पिता परमात्मा को क्राइस्ट ने गॉड इज लाइट कहा, पर परमपिता परमात्मा एक प्रकाश है। मोहम्मद जी ने कहा अल्लाह ए नूर, नूर मतलब एक प्रकाश है। और बाकी जितने भी धर्म, चाहे क्रिश्चियनिटी लीजिए, चाहे आप सिख धर्म ले लीजिए, चाहे आप मुस्लिम धर्म ले लीजिए, कोई भी धर्म में मूर्ति पूजा क्यों नहीं कराते हैं? क्योंकि मूर्ति वाले जो भी हैं वो हम जैसे ही दिव्य गुणधारी माता पिता के द्वारा जन्म लेने वाले शरीरधारी देवता हैं। लेकिन परमात्मा शिव ही एक हैं जिनका लिंग बनाया था पत्थर का, और वो निराकार हैं, तभी उनका नाम शिव है। शंकर अलग है। शिव कोई हिंदी नाम नहीं है। शिव का मतलब है, शिव का मतलब है कल्याणकारी। जैसे आपके नाम का मतलब है, उसका मतलब है कल्याणकारी है। परमात्मा का नाम का मतलब, आपके नाम का अपना मतलब है, परमात्मा का नाम का अपना मतलब है। तो यहाँ पे परमपिता परमात्मा कहते हैं मेरा नाम शिव है, और अगर आप मुझसे कनेक्टेड होते हो, मेरा ये स्वरूप है, मैं एक प्रकाश हूँ केवल, मेरी कोई मूर्ति नहीं है, मेरा कोई पत्थर की पूजा करने की भी जरूरत नहीं है, मेरे प्रकाश स्वरूप को याद रखो, तब तुम्हारा कनेक्शन बैठेगा और तब तुम्हें शक्ति मिलेगी। और हम भी उनके जैसे दिखने वाले आत्मा प्रकाश हैं। आत्मा एक जगमग ज्योति है, परमात्मा भी एक ज्योति प्रकाश है। तो परमात्मा कहते हैं जो सदा शिवमय शक्ति स्वरूप में स्थित होकर चलते हैं तो उनकी लगन में माया विघ्न डाल नहीं सकती, है ना। माया माना कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार जैसे संकल्प आ नहीं सकते, ये कम हो जाते हैं परमात्मा की याद में रहने से या उनके साथ में कंबाइंड रहने से। कंबाइंड कैसे रहें? उनके साथ में हमें अपना मन बुद्धि जोड़ना, मतलब मेडिटेशन करना बहुत जरूरी है, तभी हम परमात्मा से कंबाइंड रह पाएंगे। उनके गुण हमारे अंदर आएंगे, उनकी शक्ति हमारे अंदर आएंगी। वो गुण शक्ति कौन सी है आप नीचे डिस्क्रिप्शन पे देख सकते हैं, जहाँ पे सारे गुण और सारी शक्तियों के बारे में लिखा हुआ है। धैर्यता होगी, सहनशीलता होगी, मधुरता होगी, प्रेम भाव हो गया, सादगी हो गई, ये सारी क्वालिटीज जो है परमात्मा की दी हुई क्वालिटीज हैं जो हम खो चुके हैं आत्मा, तभी तो हम कलयुग में हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये सारे गुण अपने अंदर धारण करो ताकि तुम्हारा जीवन कलयुग में होते हुए भी मन शांत, शक्तिशाली और जीवन बहुत सुखी हो जाए। तो इसको कहते हैं कंबाइंड स्वरूप। तो उनकी लगन में माया विघ्न डाल नहीं सकती।
वे सदा साथीपन का और साक्षी स्टेज का अनुभव करते हैं कि परमात्मा मेरे साथी हैं सारी दुविधाओं में, सारी प्रॉब्लम्स में, और मैं साक्षी होकर के, डिटैच होकर के, बिना उत्तेजना में आए हुए, बिना क्रोध में आए हुए सबका पार्ट देखूं, अपना पार्ट भी देखूं मैं। इसको कहते हैं साक्षीपन। फिर परमात्मा कहते हैं वे सदा साथीपन का और साक्षी स्टेज का अनुभव करते हैं। ऐसे अनुभव होता है जैसे कोई साकार में साथ हो। ऐसे फील होगा जैसे परमपिता परमात्मा हमारे साथ में फिजिकली प्रेजेंट हैं। ऐसे नहीं कि परमात्मा पिता अलग हैं, कहीं पर कहीं बैठे हुए पता नहीं कहाँ हैं, लेकिन उनके सारे गुण, उनसे मेडिटेशन में जुड़ने से ऐसे फील होता है कि भगवान मेरा साथी है, मुझे हेल्प कर रहा है हर स्टेप पर। तो ये करने के लिए हमारा जुड़ना ज़रूरी है। तो ये जुड़ते कैसे हैं, इसको आप सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी में आकर के। आपको भी इनविटेशन है, जब भी टाइम मिले आप जाएं ब्रह्मा कुमारी में फ्री मेडिटेशन कोर्स सीखें और परमपिता परमात्मा शिव क्यों कहलाए जाते हैं, शंकर क्यों नहीं, वो भी समझें। इसी के साथ में आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें। ओम शांति।